कि वोट्सप गाइज वेडियो गाइज मेरा नाम इस ट्रियास आप देखने मेरी यूट्यूब चैनल टकिस फन को तो गाइज जैसे मैंने प्रामिस किया था इस चैनल पे अन्बॉक्सिंग वीडियो मैं अप्लोड करने वाला हूं यह रहा आप लोगी के लिए फिर्स परसिंट यह थी यह का वारेंटी देती है क्योंकि मैं इसको कंफरमेशन इसलिए बता रहा हूं कि आज इस वीडियो में जो भी मैं रेविव करने वाला हूं यही मैंने इस प्रोड़क्त को साथ दिन यूज़ किया है सबें डेज यूज़ किया है मैंने और बाद में यह बना रहा हूं क्योंकि unboxing के साथ मैं इसको review भी कर सकूं review का मतलब यह नहीं है कि हम लोग unboxing करें review का मतलब होता है कि हमारी जो opinion है इसके साथ use करने के बाद हम लोग दे दें ठीक है तो हम लोग चलते है यहां पर वीडियो के उपर yen का मतलब है नानो और यहां पर देख सकते ह होती है 2.4 GHz आप लोग यह समझते है कि 300 mbps का मतलब होता है speed यह नहीं है यह सिर्फ megabytes है ठीक है यह speed range में जाती है यह कौन से range speed में जाती है जैसे आप लोगोंने bike में देखा होगा कि 20 speed 30 speed यह जाती है 2.4 GHz की speed पे ठीक है आप लोगों को जैसे पता है आपकी PC जो speed है उसका GHz है हम लोग जानते है कोई PC होती है 2 GHz की कोई PC होती है 3 GHz की यह होती है आपकी processor के उपर यह जो है 2.4 GHz है मतलब यह बहुत speed है ठीक है guys यहाँ पर देखे मैं इसको साथ दिन में जैसे use किया मेरे मेरी तरफ से मैं यहाँ पर तीन options दिये गए है यह जो है यह सच में है य GHz मैं बता दू 512 Kb per second में इस internet speed है यह देखिए guys यहाँ पर stronger signal हो है यह तो 100% देती है Guys मैं positive बता रहा हूं तो यह नहीं है कि यह sponsored video नहीं है यह sponsored video नहीं है मैं इसके review कर रहा हूं तो इसके जो भी है यह sub positive है मैं बता रहा हूं आप लोगों को मैंने इसको क्यों खरीदा इसका बहुत बड़ा reason है पीछे मैं आप लोगों को आगे इस video में बताऊंगा देखे guys यहां पर जो भी 3 दिखें होई है यह सब कुछ सच है इसमें कोई भी जूट नहीं है यह 100% legitimate है देख सकते हैं यहां पर installation की process दिए गई है किजिए एक बार अगर यह बार बार नहीं करना है एक बार आप लोगों ने डालके इंस्ट्राल करके बाहर निकाल दिया c.d को बस है इसके अंदर आप लोगोगों को CD मिलते है मैं आप लोगो भी दिखाऊंगा c.d ल्पश सब बाब सा जार बस एक निकाल दिजिये driver को यह जब आप plug करेंगे तो play हो जाएगा plug and play पहली बार जो है plug driver को install कीजिए बाद में play कीजिए बाद में क्या होगा plug and play plug and play ठीक है यह automatically connect हो जाएगा यहां पर जो लिखा हुआ यह सिर्फ हर्डस का चाहिए हमें यह तो हर computer में होता है cd-rom हर computer में होता है usb port कोई भी चलेगा 2.0 या 3.0 phone से भी चलेगा मैं इसको 3.0 में use करता हूँ यहां पर दिखें का इस package contents में आप लोग देख सकते हैं wireless adapters होते हैं जो बहुत ही बड़े होते हैं लंबा होते हैं तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है सिर्फ इतना ही इतना ही है तो चलिए गाईज उपर कुछ नहीं है यहां पर तो हम लोग इसके अंदर जाते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या में मिलता है तो पहली चीज़ है हम लोग इसको बाहर निकाल लेते हैं ठीक हैं । इसको यहाँ पे रख लेते हैं ठीक हैं यह जो है एसको बोग कि अगर पढ़ना तो पढ़ लीजर एक बेसिक सा है जैसे आप लोग installation process आप normally कोई भी software को install करते हो ऐसे इसको install करना है मैं आप लोगों को practical नहीं दिखाऊंगा उसके लिए sorry क्योंकि यह सब कुछ basics है मैं इस वीडियो को time waste नहीं करना चाहता है आप लोगों को बता देखा कि कैसे install करना तो हम लोग रख लेते हैं इसको हम लोग फिजिकली देख लेते हैं इसकी यह एक अच्छा सा अरे यार focus हो जाना यार तो यहां पर देखिए यह जो product है यहां पर आप लोगों को light blink होगा जब भी यह आप किसी USB में connect करते हो ठीक है यहां पर इसको निकाल लेते हैं तो देखिए गाइस यह जो है USB adapter इसको just plug कीजिए play कीजिए इतना ही बस है आप लोगों को पता है मैंने इसको क्यों लिया इसके अंदर एक बहुत बड़ा reason है इसकी पीछे जो है इसकी पीछे जो है बहुत बड़ा reason है तो guys जैसे आप लोगों को पता है इस channel पर मैं मैं जो हूँ ethical hacking भी छीखता हूँ basics ethical hacking मैं खुद से चीखता हूँ मैं खुद से काम करता हूँ सब कुछ मैं खुद से चीखता हूँ तो मैं किसी का advice ने लिया तो मैंने इसको मंगाया है क्यू इसके पिछे the reason है ये monitor mode support करता है monitor mode कै перहुत है या कुछ भी हम लोग हमारे आस पास की जो भी हम लोग hacking करते हैं उसका जो भी security है हम लोग जब भी testing करते हैं hacking का मतलब यह नहीं कि कुछ illegal चीज यह जो होता है legal चीज होता है हम लोग जब भी wireless हमारी connection को हम लोग जब भी check करते हैं तो उसके लिए Wi-Fi adapter चाहिए Wi-Fi adapter ऐसे ही लगा देंगे तो यह काम नहीं कर गया यह काली Linux जो है monitor mode को ही support करेगा monitor mode इसलिए चाहिए क्योंकि जब हम लोग Wi-Fi चे connect होते हैं हमारे PC के साथ तो यह packet के से share करते है यहां यह mbps हम लोग बोलते है इसमें packets share होते है यह data पकेट में share होता है तो हम लोग वो packets sniff करना होता है कैसे sniff करना है monitor mode support नहीं करता तो packet sniff नहीं होगे पैकेट्स स्निफ नहीं होते हमें पास्वर्ड नहीं मिलेगा पास्वर्ड जो है पैकेट्स में सेव होता है तो guys यही इसका मकसद पीछे तो जो भी ethical hacker सीखता है hacking करता है उसको kali linux use करना बहुत important है अगर आप लोग kali linux use करते हो इसको आप लोग जरूर खरीदी है क्योंकि मैं जो link है मैं उसको आप लोगों को description में दे दूँगा जो मैं आप लोगों को यह जो है अगर आपके पास इतना budget नहीं है और भी दो link दूँगा जो 200 या 300 पर मैं आप लोगों को मिल जाएगा आप लोगों को अच्छा लगा तो like कीजिए subscribe कीजिए इसलिए बोलता हूँ क्योंकि एक लाइक का या likes जो होते है मेरे motivation होते है subscribers जो होते है मेरे लिए responsibility है कि मैं आप लोगों को अच्छे से content दे पाऊं तो guys मेरी website की link आपको description में दे दूँगा अगर आपको वहां पर website को जाना है तो आप लोग वहां से जा सकते हैं इसके बार में जो मेरी review है तो आप लोग वहां से भी जाके पढ़ भी सकते हैं ठीक है guys तो thank you guys for watching once again so guys till next video have a great time